हिमाचल प्रदेश में जूनियर ओफिस असिस्टेंट आईटी कोड 817 की भरती प्रक्रिया पिछली करीब डेड़ साल से अधर में अटकी है सरकार के धिले रविये के कारण प्रदेश के 19,000 से अधिक अभ्यार्थी मांसिक रूप से परिशान हो रहे हैं अभ्यार्थियों ने अब सरकार को चितावनी दी है कि अगर जल्द पोस्ट कोड 817 की पदों की भरती प्रक्रिया को अंतिम रूप नहीं दिया तो वे विधानसवा चुनावों में भाजपा सरकार के खिलाफ प्रचार करेंगे जूनियर आफिस असिस्टन पोस्ट कोड 817 की अभ्यार्थियों ने बताया कि सरकार इस विशे में कोई गंभीर कदम नहीं उठा रही है 2021 से लटकी इस भरती में लगभग 19,000 अभ्यार्थी प्रभावित हो रहे हैं अभ्यार्थियों ने बताया कि ये मामला उच नियायाले द्वारा रोका गया है और अभी तक सरकार इसमें नियायाले के समक्षि उस्तकारात्मक पक्ष नहीं रख पाई है सरकार इस विशे में सार्थक नियने ले और इस भरती प्रक्रिया को आगे बढ़ाए ताकि अभ्यार्थियों का भविश्य खराब न हो अगर सरकार ऐसा नहीं करती है तो वे अगामी चुनावों में सरकार के खिलाफ मोर्चा खोल देंगे देख के सरकार, य 마음에 उमेड थी कि सरकार और और कमीशिन गैस्के ओपर हमारा टाइपिंगा रिजल्ट देंगे लेकिन अभी तक इसका रिजल्ट नहीं आया है, तो हम जब भी सरकार या इनके नुमाइंदों से इसके रिगार्डिंग बात करते हैं, तो हमें सिर्फ यही आशवासन दिया जाता है, कि आपका प्रोसेस हमारे ध्यान में हैं, और हम इसके उपर काम कर रहे हैं, लेकिन एक्चुल में ऐसा कुछ हो नहीं पाता है, और ग्राउंड पे चीज़े नहीं हैं, और काफी तब से लेके हमारा रिजल्ट है, यह पैंडिंग है, और हम जल से जल दिये चाते हैं, कि हमारा रिजल्ट निकलें और इस प्रोसेस को स्टार्ट किया जासे है, अगर हमारी यह मांगे नहीं मांगी जाती है, तो हम इसके लिए सरकार के खिलाफे अंदोलन करेंगे.